आखिरकार खेसारी लाल यादो का टसन आप देख सकते हैं जी हाँ खेसारी लाल यादो जो की पावस्टार पवन सिंग का नाम भी मूपर नहीं लेना पसंद करते आपको बता दे कि खेसारी एक ही दिन में दो बार मीडिया के सामने आते हैं एक लाइव आते हैं तब आप देख सकते हैं क्योंकि खेसारी जब भी लाइव आते हैं मीडिया की सुर्खिया बन जाते हैं क्योंकि वो अपने लाइव में कुछ ऐसा बोल जाते हैं जिससे विवाद होना लाजमी है और इस बार भी उन्होंने यही किया है कि यहाँ पर पवन सिंग का नाम नहीं लिया है लेकिन मेरे बड़े भईया कहके संबोधित क्या आप सभी जानते हैं कि खेसारी लाल यादो इतने प्यार से जी हाँ इतने प्यार से बड़े भईया किसे कहते हैं खेर हम एक इवेंट की बात कर रहे हैं जहां पर रिपोर्टर ने पूछा कि भूचपुरी इंडस्ट्री में खेसारी जी आपको अपने बाद सबसे जादा फिट कौन नजर आता है ऐसे में खेसारी लाल यादव ने यह जानते थे कि उन्हें सबसे फिट पवन सिंग ही नजर आते हैं लेकिन यहाँ उन्होंने पवन सिंग का नाम नहीं लिया वो खुद रिपोर्टर को गोल गोल घुमाते रहें लेकिन रिपोर्टर ने भी पीछा नहीं छोड़ा उन्हें दो से तीन बार ये सवाल किया लेकिन आप सभी जानते हैं कि बात करने की माहिर है खेसारी लाल यादो और जब भी कोई इनसे बात करता है तो उनकी बातों में वो खोई ही जाता है ऐसे में रिपोर्टर को भी उन्होंने वो जवाब नहीं दिया जो उसे सुनना था और सारी लाल यादों ने ऐसे साफ जाहिर कर दिया कि पावस्टार पवन सिंग की हर हरकत पर नजर रखते हैं लेकिन ये वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे भूच पर जगत की होट और मसाले दर गासिप के लिए में सब्सक्राइब करना मिलकुल न भूले